आपके हर्याना के शेर लोक्प्रिय नेता चौधरी भुपिंदर सिंग हुडा जी रोतक से उमीदवार आपके अपने दिपिंदर हुडा जी मंच पर उपस्थित विधायक जगबीर बलिक जी श्रीकृशन हुडा जी और तमाम पतादिकारी मुथबीर नेता जो मंच पर उपस्थित है मैं सबको संबोधन में शामिल करता हूँ इस चुनाव हलके के सोनिपत के गोहाना के रोतक के प्रबुध मद्दाता बुजर्गों भाईों बेहनों और नौजबान साथियों मैं माफी चाहता हूँ जो बहुत देरी हुई और यह मैं कहना चाहता हूँ क्योंके यहां पर मीडिया भी मौजूद है कि मेरे देरी से आने का कारण नरेंदर मोदी है मैं ढ़ाई घंटे तक उड़ने की अनुमती नहीं दी मैं ढ़ाई घंटे तक बैठा रहा एरपोर्ट पे के मोदी जी रोतक गए है पहली बार हमने देखा है कि प्रजय तंत्र के अंदर जब चुनाव होता है सब बराबर होते हैं चाहे वो नरेंदर मोदी है चाहे चौधरी भुपिंदर सिंग हुड़ा है या राहूल गांदी किसी को रोका नहीं जा सकता खिर ये बात हम तै करेंगे 23 तारीख को जब मोदी जी का विदाई समारो होगा मैं आज यहाँ पर आपका आशीरबाद मांगने आपका समर्थन मांगने आया हूँ एक ऐसे नेता के लिए जिसमें प्रतिबदता और निश्टा रही है आपके लिए और पूरे हर्यना के लिए जो अभूद पूर विकास किया मेरी ऐसी समझ है कि सुभागे शाली है वो प्रांत और वो क्षेत्र जहां से ऐसे सजन और योग्यव्यक्ति आपके उमीदवार हूँ उसी तरह से मुझे ज्यादा नहीं कहना मैंने योग्यता दिपेंदर की भी देखी है पड़ा लिखा है हर बात समझता है संसद में अच्छा योग्दान करता है पर आज के चुनाओं में मुखे बात क्या है क्या कारण है कि ये चुनाओं पहले चुनाओं से अलग दिखता है इसका कारण है 2014 और 2019 के बीच का वक्त आज कई विशे चुनाओं में हैं चर्चा में स्वभाविक कि भारते जन्ता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी अपनी बात कहें और कॉंग्रेस पार्टी राहुल गांदी सोनिया गांदी जी हम अपनी बात पहुंचाएं पर ये दो विचारधाराओं की टकराव है दो सोच की टकराव है केवले कुर्सी की लड़ाई नहीं है मैं गंभीरता से कहूँ ये हिंदोस्तान की लड़ाई है संविधान को बचाने की लड़ाई है आपके हकुक मौलिक अधिकर को बचाने की लड़ाई है जो पांच साल में न्याय हो रहा है जो पांच साल में वाइदा किलाफी हुई है पांच साल में धोका धड़ी हुई है आज नरेंद्र मोदी एक उस विशे पे चर्चा नहीं करना चाहते जो आप सुनना चाहते हैं उनसे 2014 याद है क्या कहा था इन्होंने सब्स बाग दिखाए थे लुभा लिया था लोगों को जनादेश मिला इनको आपने विश्वास किया नरेंद्र मोदी पर और बीजेपी पर पूरे हिंदोस्तान के लोगों ने किसान को उसकी फसल की जो कीमत लागत उसकी इड़ गुना M.S.P. देने की बात करी किसान की आमदनी दुगने क्रणे की बात की महिलाओं के सुरक्षा की बात की देश की जनता को अच्छे दिन का वाइदा किया हिंदोस्तान के लोग अच्छे दिन की इंतजार में पांच साल बैठे रहे इन्होंने तकलीफ के और बुरे दिन इस देश के लोगों को दिखाए रोजगार पैदा करना तो दूर करोड़ों में रोजगार टूटा हिंदोस्तान के अंदर और उसके जिम्मेवारी सीधी नरेंद्र मोधी पर है उनके घलत फैसलों से चो ताना शाही तरीके से किये गए उससे कारोबार बंद हुए फैक्टरीज बंद हुई करोड़ों रोजगार हिंदोस्तान के तूटे है 8 नवंबर 2016 याद है आपको क्या फैसला किया था 86 प्रतिशत पैसा जो आपका पैसा था भारत के लोगों का पैसा था किसान का था हमारी माताएं बेहने बेटियों का था बैपारियों का था उसको रद कर दिया प्रधान मंत्री ने एक फैसले से अगले दिन से लोग अपने पैसे के लिए गुहार करने लगे हाथ पहलाने लगे क्या कारण बताये थे नरेंद्र बोदी जी ने आपका पैसा चीनने पर कहा था है काला धन है अपराद का पैसा है अदंक वादियों को फंडिंग होती है और कुछ में नकली नोट मिले हुए हमने तब भी इनको कहा था कि मोदी जी कृपा करिए पूरी दुनिया के सामने हिंदोस्तान को कलंकित मत करो कि इतनी बड़ी एकॉनिमी जो हम छोड़के गए दस साल में डॉक्टर मनमोहन सिंग और कांगरिस की सरकार जिसने देश की जीडी पी को चार गुना किया चार गुना हम दो ट्रिलियन डॉलर की जीडी पी छोड़कर गए ये मत कहिए आप कलंकित करते हैं कि इस देश की एकॉनिमी काले धन पर और अपराद के पैसे पर चलती है ये लोगों का पैसा मेहनत का मसदूरी का पैसा तर तालिस दिन तक प्रती दिन ग्यारा करोड हिंदोस्तान के लोग बैंकों के बाहर खड़े रहते थे एटियम के बाहर खड़े रहते थे गाँवाले तडबते थे हिंदोस्तान में साथ लाग गाओं है मालूम करिये कितने गाउं में बैंकों की शाखाएं है लोगों को सौ सौ किलो मिटर चलना पड़ता है कोई बैंक नहीं है ये बहुत बड़ा देश है लोगों ने तकलीफ उठाई सैक्डों लोग मर गए लाइनों में लगे हुए हजारों मर गए जिनके परिवार अपना पैसा बैंक से नहीं निकाल सके उनका इलाज कराने के लिए उनके लिए दवादा खरीदे के लिए लाखों बेटियों की शादी तूटी हजारों बेटियों ने आतम हत्या की पूरे हिंदोस्तान में और नरेंद्र मोदी संवेदन हीन है आज तक उनमें अहंकार इतना है कि अपनी गलती के लिए माफी मागने को तैयार नहीं है उनका दूसरा बड़ा गलत फैसला जी एस्टी का था मैं विस्तार में नहीं जाऊंगा क्या आप लोग बहुत देर से बैठे हैं पर इतना जरूर कहूंगा कि जो पहला फैसला था उसने हिंदोस्तान की जी डी पी का दो प्रतिशत साफ कर दिया तीन लाग करोड हमेशा के लिए खत्म वो कभी वापिस नहीं आ रही और दूसरे फैसले से एक तिहाई छोटा उद्योक फैक्टरी असंगठित क्षेत्र तूट गया बारा करोड लोग उसमें काम करते थे करोड लोग बेकार हो गए जो कॉंग्रेस ने कहा था और किया था उसी से लोगों का परिवारों का पालन पोशन हुआ जो फैक्टरी में मजदूर काम करते थे जो दिहाणी दार थे जो शहरों में थे वो गाउं में लोट गए और मन्रेगा जोग पराज नरेंद्र मोदी जी के एक सो सत्रा जन्सभाइ हो गई देश में हर जन्सभा में पच्चिस से तीस करोण रुपया इनका खर्चा होता है रोतक में मैं तो बैठके देख रहा था दिली में मजबूरी में क्योंकि आ नहीं पा रहा था कुर्सियां खाली पड़ी थी नरेंदर मोदी की रेली में खाली अब मैंने भी कहा कि क्या इसके लिए हमको रोका है पर आज मुझे एक चीज़ कहनी कि आज मोदी जी अब उद्दों पे चर्चा से भाग रहे हैं नरेंदर मोदी जी ये देश ये नहीं सुनना चाहता जो आप अक्षे कुमार एक्टर से मिलके इंटर्व्यू करते हो किसी संबादक से बैठते किसी बुद्धी जीवी के साथ बैठते जो आप से इमानदारी से सवाल करता पर वो नहीं ये सारा ऐसा करते हैं पारलेमेंट में हमारे सवाल का जवाब नहीं देते पत्रकार हैं पत्रकार संबेलन नहीं किया पहले परधानमंतरी पांच साल में एक प्रेस कानफरेंस नहीं वो एक्टर को लेकर आगए उस दिन हम जोदपुर गए थे मेरे को याद है हुड़ा जी और मैं मैंने थोड़ा सा देखा बाकी इन्होंने बताया कि मोदी ये कह रहे थे अक्षे कुमार को कि आम कैसे खाए जूता कैसे साफ किया बई हंदोस्तान मोती जी ये नहीं सुनना चाहता कृपा करो हम सबने जूते साफ की हम सबने आम सेब खाए है हम देश को ये निक बताना चाहते है जब जिम्मेवारी मिलती है जना देश मिलता है तो लेखा जोखा देना पड़ता है हिंदोस्तान हिसाब मांग रहा है हिंदोस्तान जवाब मांग रहा है आपसे आप ने कह दिया, तो सारा देश मेरे साथ है, ये भी बड़ी चिंता की बात है, कि अगर प्रधान मंतरी की मानसिक्ता अस्वस्त हो जाए, वो अपनी अलगी दुनिया में रहते हैं, उनका आपकी दुनिया से कोई मतलब नहीं लगता, दुनिया, मुझे तो ऐसा लगता है कि उस दिन के बाद अक्षे कुमार भी घबरा गया, तो एक्टर है, फिलम बनाता है, उसमें प्रोडिउसर होता है, डायरेक्टर होता है, कोई कहानी लिखता है, कोई संगीत बनाता है, स्टूडियो बनता है सेट बनता है फिर फिलम खिचती है बनती है तो अक्षे कुमार ने देखा कि कहां लेकर पहुँच गए ये तो एक्टर भी मेरे से बड़ा है प्रोड्यूसर डारेक्टर भी खुद है कहानी भी अपनी खुद लिखता है और मेरे को सवाल भी खुदी लिखके देता है तो ये तो हमारे मानिय नरेंदर मोधी जी है अब सारे मुदों से हटके किन मुदों पे चले गए ये पहले परधान मंत्री हैं जन्होंने जाट की बात कियो ये पहले हैं जन्होंने अपने से पूर्व तमाम प्रधान मंत्रियों की पंडि जवाहरलाल लहरू से लेकर डॉक्टर मनमोन सिंग तक सबको अपमानित किया हो, सबको कोसा बार बार ये कहकर कि उनके आने से पहले इस देश में कुछ नहीं हुआ अजादी के बाद की हिंदोस्तान की उपलब्धियों को नकारा ये पहले प्रधान मंत्री हैं जिन्हों ने इस देश के लोगों की बड़ी उपलब्धियों जो विश्व सम्मान करता है, उसको नकारा उसको अपमानित किया आप जानते हैं जबारला लहरू का योगदाद, इंद्रा जी का योगदाद, लाल बहादूर शास्त्री का डॉक्टर बन मोहन सिंग का मैं तो बाजबे जी को भी शामिल करता हूँ क्योंकि इनके जो कहते हैं, 60 साल कुछ नहीं हुआ, 65 साल कुछ नहीं हुआ, उसमें यह सब शामिल पर मोदी जी को बताना पड़ेगा, कि इनके प्रधान मंत्री बनने से पहले हिंदोस्तान परमाणू शक्ती बन चुका था अंतरिक शक्ति बन चुका था बड़ी बड़ी संस्थाएं आई आई टी आई एम्स बन गए थे आई टी के क्षेत्र में दुनिया की बड़ी ताकत के रूप में हिंदोस्तान को सलाम हो रहा था हम चंद्रबा पर पहुँच गए थे हमने चंद्राइन भेज दिया था हमने मंगलाइन रवाना कर दिया था तो कृपा करके इस देश की जनता को मूरक मत समझे अब आज क्या कहते है कि पहले पांच साल तो खराब हो गए ठीक कर रहा था पिछली सरकार की बिगाड़े हुए काम उसमें इन्होंने पूरी देश की अर्थ विबस्ता तहस नहस कर दी और चुनाओ किस बाद पर मांगते हैं हिसाब नहीं देते आतंकवाद से लड़ने के लिए ठीक बाद जो हमारे शहीद है उनके नाम पर वोट दीजिए भारत की सेना की बहादुरी और शौरे पर वोट दीजिए नरेंद्र मोदी जी ये चुनाव हो जाएगा उन्निस तारीख को आप जो कर रहे हैं बहुत बड़ा अपराद हिंदोस्तान के साथ कर रहे हैं आप ये याद रखिए कि जब हिंदोस्तान पे संकट आया है भारत के लोग एक साथ खड़े हुए हैं हमने तीन बड़े युद्ध देखे हैं 62 का युद्ध देखा 65 का देखा 71 का देखा जब बंगला देश आजाद हुआ पाकिस्तान ने आतम समरपड किया इंद्रा गांधी प्रधान मंत्री थी एक लाख युद्ध बंदी यहाँ पर आये थी पर कभी किसी प्रधान मंत्री ने देश की सुरक्षा के विशे में देश को बाटने की कोशिश नहीं की कोई लकीर नहीं खींची कभी कोई भी युद्ध हुआ हो यह पहले प्रधान मंत्री है जो देश के लोगों को बांटते हैं वोट के लिए आतंगवाद के लिए लड़ने के पूरा हिंदोस्तान एक है अपनी फाज को सम्मान और सलाम करने के लिए हम सब एक हैं हर भारत वासी देश मकत है इसका सर्टिफिकेट नरेंदर मोधी आमिश्रा नहीं देंगे और कॉंग्रेस पार्टी को तो नसीहत की जरूरत भी नहीं है इसलिए नसीहत की जरूरत नहीं है हमने आजादी का स्वतंसरता का संग्राम तो लड़ा कुर्बानियें दी पर हमारे दो प्रधान मंत्री शहीद हुए इंद्रा गांधी ने बलिदान दिया शिकार बनी आतंकवाद का देश की एकता और अखंडता के लिए राजीव गांधी जी जिनको ये कोश रहे हैं पिछले तीन दिन से अब मानित कर रहे हैं क्योंकि कोई मुद्दा नहीं है नरेंद्र नरेंद्र मोदी जी जो कर रहे हैं इतिहास इनको माफ नहीं करेगा मैं ये कहना चाहता हूँ जो शहीदों का आप बान करता है पर आखीर में एक बात कहूंग आप से और आपके माधिम से जो पत्रकार है यहां पर बाकी सब लोगों के लिए के कृपा करके वोट के लिए भारत की सेना कामान बन कर दे ये बार बार कहना ये भारत कि नहीं मुदी की फौज है इनके मुखे मंत्री कहते हैं मुदी की सेना है कैबिनेट के मिनिस्टर कहते हैं मोदी की सेना है ये मोदी की सेना नहीं आप सब की और भारत की सेना है जो तिरंगे के नीचे लड़ती है उसमें हमारे बेटे जाते हैं शहीद होते हैं शहीद देश के शहीद होते हैं वो बीजेपी को वोड डलवाने के लिए अपना बलीदान नहीं देते हैं इस चुनाओं में आप लोगों की ये उमीद थी कि शायद बीजेपी और नरेंदर मोधी आकर ये बताएं कि पांच साल में क्या किया पर वो उसके लिए तैयार नहीं क्योंकि किया नहीं कॉंग्रेस ने जो कहा भाई वोपिंदर सिंग हुड़ा जी दिपंदर हुड़ा जी बाकी वक्ता बता चुके है हमने नारा दिया है न्याए को केवल 72 हजार रुपया सबसे 5 करोड घरीब परिवारों को देने की बात नहीं है हमने न्याए की बात की है किसान के साथ महिला के साथ नौजवान के साथ क्योंकि पिछले 5 साल में अन्याए हुआ है आपके अधिकारों पर चोट पहुंची है तो मैं अन्त मैं आपसे यही कहूंगा और इसको गोर से सुन लो मैं हिंदोस्तान के अलग-अलग राज्यों में गया हूँ दक्षिन में गया गुजरात महराश्ट्र सब जगा जा रहा हूँ देश में बदलाव की मांग है हिंदोस्तान बदलाव चाहता है हिंदोस्तान न्याई चाहता है और आप एक बार बता दे कि आपके यहां के हर्याना के नेता जो हिंदोस्तान के भी बड़े नेता हैं चौधरी भुपिंदर सिंग घुड़ा और भविश्य के लिए जो इतों हार हैं दिपेंदर इनको इतने बहुमत से जिता के भेजो कि विरोधियों को पता लगे कि कितना प्यार कितना विश्वास आपका इनमे है धन्यवाद जय हिन जय भारत